क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दिए गए चित्र में ए बी समांतर है सी डी का, यानी ए बी क्या है, किसके समांतर है, सी डी के समांतर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह। और ओ ए बी, ओ ए बी यानी ये 120 डिग्री है, ये कितना डिग्री है, 120 डिग्री है। ओ सी डी 130 डिग्री है, यानी एक सौ ये 130 डिग्री है, ठीक है। तो कह रहा है ए ओ सी फाइंड करने, ठीक है। तो angle A O C find करना है, यानी ये एंगल को फाइंड करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, अपने मन से एक लाइन को कंस्ट्रक्शन करेंगे। और चूंकि हम जानते हैं कि ये लाइन इसके पैरेलल है और इसी के पैरेलल में एक लाइन ड्रॉ की है, तो ये लाइन इसके पैरेलल हो गया। और हम एक कंसेप्ट जानते हैं कि जब दो समांतर रेखा हो और एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करता है, तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करता है, तो ये कोण और ये कोण क्या योगफल कितना डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है। यानी दो अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो उसी प्रकार हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये और ये दो समांतर रेखाएं हैं और ये तिर्यक रेखाएं हैं, तो ये कोण कितना हो जाएगा, तो ये दोनों कोण का योग 180 डिग्री होगा। तो ये दोनों कोण का योग 180 डिग्री होगा, तो अगर ये 120 डिग्री है तो ये कितना डिग्री हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा, होगा या नहीं। उसी प्रकार अगर इस कोण का बात करें तो ये दोनों समांतर रेखाएं हैं और ये तिर्यक रेखाएं हैं और ये दोनों अंतः कोण हो गया, दो अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। अगर ये 130 डिग्री है तो कितना हो जाएगा, 50 डिग्री। अब पूछ रहा है ये पूरा कोण कितना होगा, यानी ये 60 और ये 50, तो 60 प्लस 50 कितना हो जाएगा, 110 डिग्री, यानी ऑप्शन डी।